राधे राधे सभी को आज इस वीडियो में हम एक ऐसे प्रमानेंट अफ्लॉरिंग प्लांट की बारे में बात करेंगे जो नर्सी पर शिरफ आपको 20-30 रुपे में आसानी से मिल जाता है और एक बार लगाने के बाद अगर आप इसको 2-3 दिन तक पानी देना भूल भी बस थोड़ा सा यह मुझा सा जाता है अगर आप इसको 3-4 दिन तक पानी ना डाले और अगर आप इसकी थोड़ी से केर कर लें तो यह प्लांट आट-दस साल तक आसानी से चल जाता है और साथी में आपको इसकी कटिंग भी नहीं लगानी पड़ेगी और फ्री में देखि इस तरीके से आपको तयार प्लांट मिल जाते हैं क्योंकि साइट से इसकी बेबी प्लांट निकलते रहते हैं जिससे आपके पास एक हपते के अंदर ही एक नया प्लांट तयार हो जाता है जिसमें फूल आने लगते हैं और कुछ बेबी प्लांट तो ऐसे होते हैं जिसमें मदर प्लांट से ही निकलते हैं साइट से बेबी प्लांट और आपको ज़स इनको हलका सा खिषना होता है तो चलिए जानते हैं कि हमें इस प्लांट की केर कैसे करनी है कि सालों साल चलता रहा है और साथ में बहुत अच्छी ब्लुमिंग करता रहे हैं इस पौदे को आम तोर हैं पहुत करता है तो यह समय एक डेसी प्लांट के यह प्लांट के बराइट भास भुल को धायैं हाउ रहे हैं अगर पीछेटा के बीन दिखाई वह शकी के लृया टे साइज में यानि की लमबाई में थोड़ा साकम जाती है जैसी कि आप देख सकते हैं इनका जो साइज है वो कम है प्रुछत奶 व्यादु साकष्टा हम से और जो हमारा देसी वराइटी होती है, ब्लू वाली, उसकी हाइड कितनी होती है, आप देख सेते हैं, देसी वाले काफी ज्यादा लंबा चला जाता है, दोना ही छोटे-छोटे पॉर्ट में लग जाते हैं, आगे अभी मैं आपको दिखाने वाली भी हो, जो हमारा हाइब्र होता है, वो नीची नीची काफी ज़्यादा फैल जाता है, और जिस भी पॉर्ट में आप इसको लगाएंगी, दोना ही वराइटी को, यह कुछी टाइम में यानि कि 5-6 महिने में उस पॉर्ट को पूरी तरीकी से कवर कर लेता है, क्योंकि नीची काफी सारे बेबी प्लां चाहते हैं, जो छोटी-छोटी पॉर्ट में लग जाएं, तो देखिए, यहां पर सफ पांच इंच का पॉर्ट है, पांच इंच की पॉर्ट में कितनी अच्छी है, काफी इसमें ब्लुमिंग हो रही थी और काफी सारे फ्लोर्स के लिए हो थी, कुछ गिर गया है, और दे हैं यहां-पे यह प्लाइन्ट जो आगे रखा हुआ है वह 10 इंच की अगर आप तीन ना तो भी यह प्लांट बहुत अच्छी से ब्लूमिंग करते रहते हैं अगर आप गुडाई करके हल्की खाट डाल दें तो बहुत सारे जिसमें यह प्लांट आप देख रहे हैं मैंने दो ढ़ाई साल से इनको रिपॉर्ड भी नहीं करा है ज़सके किनारे किनारे से हल्की फुल करते हैं जिस्त आपको हलका सा खीचना होता यह देखिए जड़की साथ बाहर आ जाते हैं यह वाइट कलर है और अभी में देखिए आपको दिखाते हैं किस तरीकी से हम कम टाइम में फ्री में इसके धेरों प्लांट तियार कर सकते हैं यह बहुत ही खुप सथ कि अधि क्लमी करता हैं और फ्लॉरिंग की बात करें तो इसमें एक बार फ्लॉरिंग स्टा होता है तो तो देखा आपने किस तरीके से हम फ्रीमी बीबी प्लांट निकाल सकते हैं तो यह तो हाइबिड वराइटी का था अभी मैं आपको देशी वराइटी की प्लांट निकाल के दिखाने वाली है यह यह नहीं लगभग इस लगए दो साल पहले लगाया था और देख सकते हैं कि पूरा प्रोट को इसने कवर कर लिया है तो आपको बिल्कुल महारत नहीं करनी है और देखिए हलका से मैं खीचा इस तरह की से प्लांट निकल गया है और इतनी बड़ी रूट बनने में में 15 स ही बाएं से बान प्यासिया लगटर होता है नौन से फोल तो हम बाएं मिल जाता है तो यहां परें कि देखिए बड़े-बड़े इसकी बीभी क्छेकatif इसकी हलका से खीच के निकाल सकते हैं यह जड़ के साथ बाहर आ जाते हैं तो यह देखें यह जड़ के साथ बाहर आ गया है और देखें कितनी बड़ी जड़ बनी हुई है और आप देख सकते हैं कितना बड़ा और कितना हैल्थी बीबी प्लांट हमें मिल गया है हम इसकी उपर से पिंचिंग कर देंगे तो कुछी टाइम में यह बहुत हेल्थी और बुसी बन जाएगा तो इस तरीकिसे आफ्ट्री में कमी टाम में इसके धेरो प्लांट तियार कर सकते हैं अगर आपके टैस पर बहुत ज्यादा तेज धूप आती है तो उसके लिए बैस प्लांट है क्यो तो 50% आप नॉर्मल गार्डन ले लिए और 30% कमपोस्ट और 20% आपको रेक जरूर मिलाना है और यहां पर देखके तीस से ज्यादा प्लांट है जो कि सभी मैंने इसी तरीके से बेबी प्लांट से और कुछ कटिंग से त्यार करें और सभी में देखिए जड़े कितनी अच कर लिए लगाएं क्योंकि यह मुझे गिफ्ट करने हैं इसके लगभव मेरे पास 50 से ज्यादा प्लांट तियार हो गया है विकोस ट्राइम में तो इस तरीके साफ्री में इसके गेरों प्लांट तयार कर सकते हैं और यह दिखिए जो मैंने लगभव एक मेने पहले या फिर बाहर जाते हैं तो आने के बाद अगर आप पानी डालेंगे तो यह ठीक हो जाता है और नहीं इस प्लांट को ज़्यदा इसमें जो लिक्विड फर्टिलाइजर होता है वो डालते रहते हैं तो देख सितने आप कितने इच्छी ब्लमिंग हो रही है जिससे मैंने पीछे आपको दिखाया तब चले हैं मैं बेबी प्लांट यहां इस पॉर्ट में इनको लगा ले रही हूं तो इस तरह किसे यह जो स आटान में और करणामें चले का चान्से का कम होते स्क्र esempio अभी वर्मी कंपोस्ट सेज़ों चले बाहलते हैं तो साइच में थोड़ी दिन स्कॉतSí ब्लम यह जो औरफेड के बैब प्लांट बैट नंब बलांट यह संड नहीं तरह स्कुर्णरा पिरिभर इस स्कुली और य साइज में थोड़ा साथ छोटे हैं इस तरीके से देखिए सबी बीबी प्लांट को मैंने लगा दिया है और लगाने के बाद अब मैं इसमें पानी डाल लूँगी पानी आपको बहुत ज्यादा नहीं डाला क्योंकि वैसे भी बारिश हो रही है तो आप हल्कल के इसमें पान प्लांट को आप अपने काड़िन में जरूराइट करें जो बहुत सस्ते के साथ कम केर में बहुत ज्यादा ब्लूमिंग करता है और सालों साल बना रहता है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में